Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है डेली 10 बजे क्लास होती है। दोस्तों माफी चाहता हूं आज क्लास 15 मिनट लेट स्टार्ट हुई है। चलिए, लेकिन क्लास स्टार्ट होगी तो बिल्कुल मजा आप लोगों को आ जाएगा, क्योंकि आज इस वाले क्लास में डिजीज यानी रोग से जो क्वेश्चन पॉसिबल है सारे हम लोग कर लेंगे एक क्लास में, एक चैप्टर कंप्लीट। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट करे हुए सीधे स्टार्ट करते हैं। और आज शाम को 4 बजे मैं आप लोगों को लेंस फॉर्मूला यानी लेंस सूत्र करवाऊंगा, उसका भी आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो क्लास स्टार्ट करें। चलिए, गुड मॉर्निंग दोस्तों, गुड मॉर्निंग। चलिए सभी आप लोग जुड़ चुके हैं, बहुत अच्छी बात है। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। पहले क्वेश्चन में आप लोगों को क्या बोला जा रहा है कि जो नार्कोलेप्सी है वो किससे संबंधित है। आप लोगों को चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आप लोगों को बताना है नार्कोलेप्सी है ना, ये आप लोगों का इसका सिम्टम्स क्या है, है ना, ये जो डिजीज है किससे रिलेटेड है। तो अगर किसी व्यक्ति को बहुत ज़्यादा नींद आती है, जैसे भैया रात को तो नींद आई सही बात है, लेकिन अगर दिन में भी नींद आ रही है तो ये किस डिजीज का सिम्टम्स है, नार्कोलेप्सी का। करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, तो कोई व्यक्ति आप लोगों ने देखा होगा दिन में भी कहीं पर भी सो जाता है, तो that is the symptoms of narcolepsy. तो इस नार्कोलेप्सी को ही हम लोग एक नाम से और जानते हैं, ऑल्सो कॉल्ड एक्सेसिव। एक्सेसिव का मतलब है बहुत ज्यादा, excessive uncontrollable day time sleepiness, मतलब आपके दिन में इतनी नींद आ रही है आप कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे, तो ये एक सिम्टम हो जाएगा किसका, नार्कोलेप्सी डिजीज का। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर आप लोग बताएंगे। क्वेश्चन में आप लोगों को बोला जा रहा है इटाई इटाई डिजीज जो है, है ना, ये इटाई इटाई डिजीज जो है वो किसके कारण होता है। चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, पारा यानी मरकरी, कैडमियम, आर्सेनिक और नाइट्रेट। देखिए दोस्तों दो डिजीज बहुत ज्यादा पूछी जाती है, एक तो मीना माता डिजीज और एक आपकी हो जाएगी इटाई इटाई डिजीज। तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है, दोनों किस किस की वजह से होती है। एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं जो दोनों में ही कॉमन है, दोनों ही मेटल यानी धातु की वजह से होती है, मेटल की पॉइजनिंग वजह से, पॉइजनिंग की वजह से होती है। चलिए ठीक है, तो आइए एक एक चीज करके समझते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मीना माटा की। दोस्तों मीना माटा डिजीज किससे होती है? अगर आप लोग कोई पानी पी रहे हो, उसमें मरकरी है, उसमें पारा है, तो अगर वो मरकरी आपकी बॉडी में गया तो उसका कुछ पॉइजनस इफेक्ट हो सकता है, तो ये डिजीज आप लोग कहलाती है मीना माता डिजीज। तो मीना माता डिजीज तो होती है मरकरी की वजह से, जबकि जो इटाई इटाई डिजीज होती है वो किसकी वजह से होती है, कैडमियम की वजह से होती है। अब इन दोनों के सिम्टम्स क्या है, इस मीना माता डिजीज में क्या होता है, इटाई इटाई में क्या होता है। तो दोस्तों मीना माता डिजीज में क्या होती है, नमनेस आती है आप लोग के हाथ में, है ना, ये क्या मैं बोलूं, वो होता है ना कंपन, सुन्न पड़ना है ना, थोड़े झटके से कुछ वाइब्रेशन टाइप के ना, तो ये आप लोगों के हाथ में और पैरों में कुछ है ना वाइब्रेशन टाइप के कुछ झुनझुनी सी होती है। इटाई इटाई डिजीज की हम लोग बात करें तो इसमें आप लोगों की बॉडी के जो जॉइंट्स है ना और आपके जो स्पाइन है, जो रीढ़ की हड्डी है, इसमें काफी पेन होता है। तो दोनों के मैंने आपको सिम्टम्स भी बता दिए। तो अभी आप लोगों से इटाई इटाई डिजीज का पूछा गया था, तो करेक्ट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसका आंसर आप लोग बताइए दोस्तों। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, चिकनगुनिया का कारक एजेंट क्या है? जो चिकनगुनिया है वो किसकी वजह से होती है, आप लोगों को ये बताना है। चार आप लोगों को ऑप्शन दिया हुआ है। तो सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, जो चिकनगुनिया है वो वायरस की वजह से होने वाला रोग है। ये वायरस आपकी बॉडी में कैसे आता है? एक मॉस्किटो यानी मच्छर की वजह से आता है। ठीक है, तो अगर हम लोग बात करें उस मच्छर का नाम क्या है जो आप लोगों की बॉडी में चिकनगुनिया के वायरस को लेकर आता है, उस मच्छर का नाम है एडीज। तो एडीज मच्छर की भी अलग अलग प्रजाति होती है, जैसे एडीज एजिप्टी हो जाएगा, एडीज एल्बोपिक्टस हो जाएगा। तो आप लोगों को सिंपली क्या याद रखना है, एडीज ध्यान रखना है। और ये आपकी चिकनगुनिया एक वायरल डिजीज है क्योंकि ये वायरस से होने वाला रोग है। और ये आप लोगों की डिजीज है ना, इसका वायरस आपके बॉडी में किसके माध्यम से आता है, मॉस्किटो के माध्यम से आता है। सर इसके सिम्टम्स भी बताइए, तो इसमें भी आपके जॉइंट में काफी पेन होगा, फीवर तो इसका पहला मतलब मेजर डोमिनेंट आप लोगों का सिम्टम्स है कि चिकनगुनिया में आप लोगों को फीवर तो होगा ही होगा। इसके अलावा जो और सिम्टम्स है वो क्या है, फीवर, ये जो आप लोग के जॉइंट्स होते हैं ना इसमें पेन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, चिकन पॉक्स वायरस का नाम बताइए। तो जैसे चिकनगुनिया भी वायरस की वजह से होता है, वैसे ही बहुत सारी डिजीज है जो वायरस की वजह से होती है, जैसे पोलियो डिजीज हो गई, चिकन पॉक्स हो गया, स्मॉल पॉक्स हो गया। तो यार इन दोनों में बहुत कंफ्यूजन होता है, चिकन पॉक्स और स्मॉल पॉक्स। तो ये दोनों ही आप लोगों की वायरल डिजीज है, यानी वायरस से होने वाला रोग है। तो अगर हम लोग बात करें चिकन पॉक्स वाले वायरस का नाम क्या है, वेरिसेला वायरस। जबकि स्मॉल पॉक्स वाले वायरस की बात करी जाए, देखो समझो मेरी बात को, चिकन पॉक्स की अगर हम लोग बात करी जाए तो ये हो जाएगा वेरिसेला जोस्टर वायरस, इसका पूरा नाम हो जाएगा। जबकि स्मॉल पॉक्स की बात करी जाए तो इसका वायरस का नाम हो जाएगा वेरियोला वायरस। अब आप लोगों को लगता है, प्लीज ध्यान से आप लोग समझिएगा, हम लोगों को लगता है स्मॉल पॉक्स की हिंदी होती है छोटी माता, स्मॉल का मतलब छोटी नहीं दोस्तों, चिकन पॉक्स को बोलते हैं हिंदी में छोटी माता और स्मॉल पॉक्स को क्या बोलते हैं, चेचक बोलते हैं। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, दोनों में जो डिफरेंस है, है ना। आप लोगों को मेजरली तो इन दोनों के वायरस के नाम याद रखना है और इन दोनों ही डिजीज में क्या होता है, आप लोगों की बॉडी पे लाल चकते दाने से पड़ जाते हैं। ओके चलिए, क्या बात है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताएंगे।
क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है कि जो बीसीजी वैक्सीन है ये किसके द्वारा डेवलप की गई थी। तो पहला तो क्वेश्चन ये आता है कि जो बीसीजी वैक्सीन है वो कौन सी बीमारी के लिए दी जाती है। तो ये बीसीजी जो वैक्सीन होती है, जो टीबी बीमारी होती है, जिसे आप लोग हिंदी में तपेदिक रोग बोलते हैं, इस टीबी का फुल फॉर्म ट्यूबरक्लोसिस होती है, जो कि बैक्टीरिया जीवाणु की वजह से होता है, जो आप लोगों के शरीर के किसी भी अंग को प्रभावित कर सकता है, लेकिन मेजरली किसको करता है, लंग्स को करता है। तो ये जो बीसीजी वैक्सीन बनाई गई थी टीबी के लिए, तपेदिक के लिए, ये किसके द्वारा डेवलप करी गई थी? ये दो लोगों के द्वारा डेवलप की गई थी, अल्बर्ट कैलमेट और कैमिली ग्यूरिन। लेकिन दोस्तों आप लोग मुझे चलिए इसके बारे में भी डिटेल में चर्चा करेंगे। पहले तो आप लोग मुझे बताइए एडवर्ड जेनर जी ने कौन सी वैक्सीन डेवलप करी, करी या नहीं करी? एल्बर्ट सेबिन ने, इन्होंने कौन सी करी? जोनस सॉल्क ने कौन सी करी? लुइस पास्चर ने कौन सी करी? तो यार ये बहुत बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये चारों ऑप्शन आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं लुइस पास्चर की। तो देखिए जो रेबीज बीमारी होती है ना, आपको बता दूं ये वायरस की वजह से होती है, और ये वायरस आपकी बॉडी में कैसे फैलते हैं, जो आवारा जानवर होते हैं ना, इनके काटने से आप लोगों को फैलते हैं। तो इसके लिए जो वैक्सीन बनाई थी, टी, ये जो टीका बनाया था वो किसने बनाया था, लुइस पास्चर ने बनाया था। तो ये वाली कहानी क्लियर हो गई। ऑप्शन नंबर सी मैंने आपको बता दिया। अब ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी के बारे में थोड़ा सा और समझते हैं। चलिए पहले मैं आपको बताता हूं बीसीजी वैक्सीन जो होगी इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, बैसिलस कैलमेटे ग्यूरिन वैक्सीन। इसका कारण क्या है, क्योंकि ये दो लोगों के द्वारा बनाई गई थी, एक एल्बर्ट कैलमेटे एंड एक कैमिले ग्यूरिन। तो इन दोनों के नाम पे इस वैक्सीन का यानी इस टीका का नाम रखा गया है। अब हम लोग बात करते हैं कि जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है, वैक्सीन टीबी बीमारी के लिए आप लोगों के लिए उपयोगी है। ये टीबी बीमारी की वैक्सीन का नाम आप लोगों का क्या है, बीसीजी वैक्सीन है। तो यार ये बीसीजी वैक्सीन कुछ ना कुछ तो करती होगी, तभी आप लोगों की बॉडी पर टीबी बीमारी का कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। तो टीबी बीमारी जो होती है वो एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, एक जीवाणु की वजह से होती है। उस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। तो ये जो वैक्सीन है ये किस पे टारगेट करती है, इस बैक्टीरिया पे करती है, इस बैक्टीरिया को खत्म करती है जिससे उसका असर आपकी बॉडी पे ना हो। अब बात करते हैं दोस्तों जोनस सॉल्क, है ना, ऑप्शन नंबर कौन सा दिया हुआ था, देखिए ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ ना जोनस सॉल्क, जिनका पूरा नाम है जोनस एडवर्ड सॉल्क। इन्होंने क्या करा था, पोलियो की सबसे पहली वैक्सीन किसके द्वारा बनाई गई थी, इन्हीं के द्वारा बनाई गई थी। बात करते हैं दोस्तों ऑप्शन नंबर है ना, आप लोगों को ये अल्बर्ट सेबिन दिया हुआ है। ये अल्बर्ट सेबिन ने क्या किया था, तो ओरियल, ये जो आपकी पोलियो की जो ओपीवी वाली वैक्सीन थी ना, ओरल पोलियो वैक्सीन, जो ओरल मुंह से दी जाती है बूंद वाली, तो वो वाली वैक्सीन किसने डेवलप करी थी, डॉक्टर अल्बर्ट सेबिन ने करी थी। तो ये मैंने सारे आप लोगों को बता दिए, बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये मैंने सारी इसमें आप लोगों को डिटेल दे दी है हर वैक्सीन के बारे में, कौन सी वैक्सीन किसने डेवलप करी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। बताइए आप लोगों से बोला जा रहा है इनमें से कौन सा रोग एक अतिरिक्त 21वें गुणसूत्र के कारण होता है। जैसे आप लोगों को पता है हमारा जो शरीर होता है वो बहुत सारी कोशिकाओं से मिलकर बना है, और हमारी जो कोशिका होती है ना, कोशिका के अंदर होता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक, और इस न्यूक्लियस के अंदर क्या पाए जाते हैं, क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। दोस्तों ये क्रोमोसोम्स की अगर कुल संख्या की बात करें कितनी होती है, 46 होती है। और ये जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो पेयर में पाए जाते हैं। तो टोटल कितने पेयर होते हैं, टोटल होते हैं सर 23 पेयर। ये पहला पेयर, ये दूसरा पेयर है, तीसरा पेयर है, चौथा पेयर। तो अगर दोस्तों 21वें नंबर के पेयर पे दो की जगह तीन क्रोमोसोम आ जाए तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इसे देखो एक्स्ट्रा क्रोमोसोम आ जाए अगर ट्वेंटी फर्स्ट पे तो इसे ही आप लोग बोलते हैं डाउन सिंड्रोम। देखिए समझिए मेरी बात को, डाउन सिंड्रोम आप लोग किसको बोल रहे हैं। जैसे मैं आप लोगों को बोलूं कि हमारे शरीर में कुल क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, छियालीस होती है। दोस्तों अगर छियालीस से सैंतालीस हो जाए या छियालीस से पैंतालीस हो जाए तो ये क्या हो जाएगी, कोई डिजीज हो जाएगी। तो किसी भी पेयर में क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी है, दो है ना। तो मान लो कहीं पर दो से तीन हो गई तो क्रोमोसोम की संख्या छियालीस से क्या हो जाएगा, सैंतालीस हो जाएगा। और किसी पेयर पे क्रोमोसोम की संख्या दो है, अगर एक रह गई तो क्या हो जाएगा, पैंतालीस हो जाएगी कुल क्रोमोसोम की संख्या। तो यहां पर डाउन सिंड्रोम की बात करें तो जो इक्कीसवां पेयर था जहां पर दो क्रोमोसोम थे, दो की जगह क्या हो गए, तीन हो गए, तो उसको बोलते हैं ट्राइसोमी। अगर दो की जगह एक हो जाता तो इसको बोलते हैं मोनोसोमी। तो दो की जगह तीन हुआ है तो आप लोग इसको ट्राइसोमी बोलेंगे। और कौन से वाले पेयर पे, कौन से वाले नंबर पे ये आपके दो से तीन हुए इक्कीसवें वाले पे, तो इस डिजीज का नाम आप लोग ट्राइसोमी 21 भी बोल सकते हो। तो करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, डाउन सिंड्रोम। दोस्तों एक चीज आप लोग और ध्यान रखिए यार, ये जो आप लोगों का क्लिनफेल्टर सिंड्रोम है ये भी आप लोगों का कई बार पूछा जाता है। सर इसमें क्या होते हैं, देखो समझो, जो तेईसवां पेयर होता है ना पुरुषों में, वो क्या होता है, एक्स वाई होता है, और महिलाओं में क्या होता है, तेईसवां पेयर एक्स एक्स होता है। तो अगर तेईसवें पेयर में जैसे पुरुष में बात करें, अगर हम लोग एक एक्स एक्स्ट्रा जाए तो ये क्या एक्स एक्स वाई हो जाएगा क्या, तो इसी डिजीज को हम लोग बोलेंगे क्लिनफेल्टर सिंड्रोम। तो इस डिजीज में मतलब ये जो बीमारी जिन मेल्स को होती है वो स्पर्म यानी शुक्राणु का निर्माण नहीं कर पाते, कर पाते हैं तो बहुत कम मात्रा में कर पाते हैं। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर बताइए, चलिए बताइए। और दोस्तों सेशन को यार लाइक और शेयर करते रहिए आप, बताओ।
आ जाओ, क्वेश्चन में आप लोगों से बोला जा रहा है जल जनित रोग का एक उदाहरण बताइए, वाटर बॉर्न डिजीज। देखिए दोस्तों, वाटर बॉर्न डिजीज आप लोग किसको बोलते हैं? अगर आप लोग कोई गंदा पानी, दूषित पानी पी रहे हो, उसकी वजह से कौन सी डिजीज आप लोगों को हो सकती है, that is the water borne disease. जैसे मैं आप लोगों को सिंपल सी बात बताऊं, क्या एड्स एक वाटर बॉर्न डिजीज है क्या? नहीं, क्योंकि एड्स जिस वायरस की वजह से होता है वो पानी के माध्यम से हमारी बॉडी में एंटर नहीं करता। वो क्या करता है, सेक्सुअली कांटेक्ट के माध्यम से, या मान लीजिए किसी व्यक्ति को एड्स है, आपने क्या करा, उनके ब्लड उनके ब्लड के कांटेक्ट में आ गए, वही सिरिंज का इस्तेमाल कर लिया जो सिरिंज उन उनकी बॉडी पे यूज़ की, की गई है। तो कुल मिला के एड्स एक वाटर बॉर्न डिजीज नहीं है। तो इनमें से कौन सी एक वाटर बॉर्न डिजीज है दोस्तों? डायरिया, दस्त, लूज मोशन। क्योंकि यार देखो एक्चुअली जो डायरिया होता है ना वो किसी भी वजह से हो सकता है, हो सकता है किसी बैक्टीरिया की वजह से हो जाए। तो ये जो डायरिया करने वाले, ये दस्त वाले जो ये बैक्टीरिया होते हैं या वायरस होते हैं, ये पानी में आप लोगों के पनपते हैं। तो अगर आप लोग ये पानी पिएंगे तो आप लोगों की बॉडी में ये बैक्टीरिया वायरस आ जाएंगे, जिनकी वजह से आप लोगों को डायरिया यानी लूज मोशन, दस्त वाली समस्या आ जाएगी। तो क्या केवल एक ही डिजीज है क्या डायरिया, जो कि वाटर बॉर्न डिजीज है, जो जल जनित बीमारी होती है? नहीं दोस्तों, बहुत सारी डिजीज है। जैसे मैं आप लोगों को बता दूं, देखो बहुत सारी डिजीज है। जैसे मैं एक डायरिया के बारे में तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। दोस्तों टाइफाइड जो बीमारी होती है ना वो एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, और इस बैक्टीरिया, इस जीवाणु का नाम क्या है, साल्मोनेला टाइफी। तो ये बैक्टीरिया दोस्तों कहां पर पनपता है? दूषित मतलब पानी में पनपता है। तो अगर मान लीजिए इस पानी में ये आप लोगों का बैक्टीरिया है और अगर आप लोग इस पानी को पियोगे तो ये बैक्टीरिया आपकी बॉडी में एंटर कर जाएगा, आप लोगों को टाइफाइड बीमारी हो जाएगी। दोस्तों एक और बीमारी होती है जिसका नाम है कोलेरा, जिसे आप लोग हिंदी में हैजा रोग भी बोलते हो। तो सर ये जो कोलेरा जो डिजीज है जिसे आप लोग हिंदी में हैजा रोग बोलते हो वो किसकी वजह से होता है? ये भी एक बैक्टीरिया जीवाणु की वजह से होता है, और ये बैक्टीरिया भी कहां पर पनपता है? पानी पे पनपता है। तो अगर आप लोग ये वाला पानी पी रहे हो तो बैक्टीरिया आपकी बॉडी में एंटर कर जाएगा and you will be suffer from cholera. समझ में आ गई बात को? तो ऐसा नहीं है केवल जो डायरिया है ये ही आप लोगों का एक वाटर बॉर्न डिजीज है, बहुत सारी है दोस्तों। एक लेप्टोस्पायरोसिस डिजीज भी होती है ना, अलग अलग डिजीज होती है। आप लोगों को बेसिकली इन तीन के बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। चले आगे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, आंसर आप लोग बताइए। क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है, बताइए। ठीक है, बताइए। पैचिस पैदा करने वाले बैक्टीरिया का नाम बताइए। इसका मतलब यार पैचिस कोई डिजीज होगी, कोई बीमारी होगी और ये कोई बैक्टीरिया की वजह से होती है। अगर इस बैक्टीरिया का नाम आप लोगों से पूछा जा रहा है तो कौन सा होगा? चार आप लोगों को ऑप्शन दिया हुआ है।
दोस्तों मैंने अभी आप लोगों को पिछली स्लाइड पे बताया था कि एक डिजीज होती है बैक्टीरिया की, बैक्टीरिया की वजह से जो होती है, जिसका नाम है कोलेरा। हिंदी में आप लोग इसे हैजा रोग भी बोलते हो। तो ये जो कोलेरा डिजीज होती है वो जिस बैक्टीरिया की वजह से होती है उस बैक्टीरिया का नाम है विब्रियो कोलेरा। तो क्या इस विब्रियो कोलेरा की वजह से पेचिस रोग होता है क्या? नहीं सर, इसकी वजह से तो हे, हे, ये हैजा रोग होता है। दोस्तों ये आप लोग ऑप्शन नंबर डी में देख पा रहे हो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। तो ये भी एक बैक्टीरिया जीवाणु का नाम है और इस बैक्टीरिया की वजह से कौन सी डिजीज होती है? टीबी डिजीज होती है। तो क्या इसकी वजह से आप लोगों को पेचिस होता है क्या? नहीं सर, इसकी वजह से तो टीबी होता है। अब क्या करें, बात करते हैं ऑप्शन नंबर ए की तरफ आते हैं। ये जो शिगेला, यस दोस्तों ये एक बैक्टीरिया का नाम है, जीवाणु का नाम है और इसी की वजह से आप लोगों को कौन सा रोग होता है? पेचिस रोग होता है। अब आप लोग बोलेंगे कि सर ये जो पेचिस रोग है इसके सिम्टम्स तो बताइए। तो इसके सिम्टम्स क्या है? इसमें भी डायरिया होता है, लूज मोशन होता है, लेकिन इस वाले लूज मोशन की, इसमें जो दस्त हो रहे हैं उसकी क्या एक विशेषता है? ब्लडी, ब्लडी का मतलब खून वाले, है ना। तो जो, जो मल निकल रहा है ना, जो ये दस्त हो रहे हैं ना, वो कैसे होते हैं? ब्लडी होते हैं, खून वाले होते हैं। और ये जो पेचिस रोग होता है जिस बैक्टीरिया की वजह से होता है उसका नाम क्या है? शिजेला बैक्टीरिया। कहानी क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है तो एक बार थम्स अप करके बताइए कि हाँ सर सारी चीजें दिमाग में घुसती जा रही है। चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे, बताइए। चलिए दोस्तों क्वेश्चन में आप लोगों से क्या बोला जा रहा है? फोटोफोबिया डैश की कमी से होता है। आप लोगों को चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ऑप्शन नंबर ए में आपको दिया हुआ है vitamin B one, option number B में vitamin B twelve, option number C में vitamin B four, option number D में विटामिन बी सिक्स। सर मैंने विटामिन वाली चीज पढ़ी थी लेकिन यार ये वाली बीमारी तो कहीं पर नहीं पढ़ी, तो तभी तो मैं लेकर आया हूं जिससे आपका कोई भी चीज नहीं छूटे। कोई भी चीज अगर आप लोगों को लगता है कि यार मतलब मेरे को लगता है कि यार ये वाली चीज कहीं पर छूट रही है तो कहीं ना कहीं मैं कवर कर लूंगा, टेंशन मत लो आप लोग, है ना। और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो पहले तो आप लोग समझते हैं फोटोफोबिया आप लोग किसको बोलते हैं। दोस्तों फोबिया का मतलब होता है क्या? डर। फोटो का मतलब क्या होता है? फोटोन मतलब लाइट, प्रकाश। तो अगर किसी को प्रकाश से डर लग रहा है तो डेट इज द फोटोफोबिया। लेकिन आप लोग इसको ऐसे मत समझिए, इसको आप लोग ऐसे समझिए दोस्तों, इस डिजीज में क्या होता है, जैसे आप लोग बहुत ज्यादा लाइट हो, बहुत प्रकाश आपके पास में हो ना, मतलब जैसे मान लीजिए बिल्कुल आप लोग बाहर ही खड़े हो, धूप में खड़े हो, तो अगर बहुत ज्यादा प्रकाश में भी अगर आप लोग किसी वस्तु को नहीं देख पा रहे हो तो that disease is known as photophobia. जबकि जो नाइट ब्लाइंडनेस रतौंधी में क्या था, अगर प्रकाश बहुत कम प्रकाश है वहां पर अगर आप किसी वस्तु को नहीं देख पा रहे तो उसको आप लोग नाइट ब्लाइंडनेस रतौंधी रोग बोलते थे, जिसका दूसरा नाम निक्टोफोबिया था। समझ में आ गया क्या? निक्टोलोपिया था, I am really sorry, ठीक है।
तो जो फोटोफोबिया होता है ये विटामिन बी ट्वेल्व की कमी से होता है, क्योंकि विटामिन बी ट्वेल्व आप लोगों के दोस्तों जो आयरिस प्यूपिल के कंट्रोल में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए बहुत ज़्यादा लाइट में, बहुत ज़्यादा प्रकाश में आप लोगों को पता है आपका प्यूपिल का साइज क्या हो जाता है, कम हो जाता है। मान लीजिए अगर प्यूपिल का साइज ढंग से कम नहीं हो पा रहा है, इसका मतलब आपकी बॉडी में विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है और इस वजह से आप लोग उजाले में ढंग से देख नहीं पाएंगे, and that disease is known as the photophobia. तो करेक्ट आंसर आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, है ना। तो ये मैंने सारी चीजें आप लोगों को बता दी। फोटोफोबिया क्या है, it is a eye discomfort in bright light. बहुत ज़्यादा जब चमकीला प्रकाश हो, बहुत ज़्यादा प्रकाश हो, तो इस वाले केस में जब आपकी आंखों में डिस्कम्फर्ट हो रहा है, आप लोग ढंग से चीज़ें देख नहीं पा रहे, तो इसी बीमारी को आप लोग बोल रहे हैं फोटोफोबिया। ठीक है दोस्तों, चलिए इसका आंसर बताइए आप लोग, जल्दी से बताइए। एक जना बोल रहा है सर एक न्यूमेरिकल की स्पेशल क्लास लगा दो, दस मिनट से एक ही कमेंट कर रहा है, सर ये क्लास लगा दो एक, है ना। तो बेटा ये भी तो क्लास ही चल रही है, ये कोई डांस थोड़ी चल रहा है कि मैं ऐसे आके कर रहा हूँ सर डांस बहुत हो गया, प्लीज़ एक क्लास लगा दो मेरे एग्जाम पास में, सर प्लीज़ लगा दो। कुछ नहीं होने वाला तुम्हारा सिलेक्शन वगैरह, लिखवा लो मुझसे। तुमको क्या है रोज मसाला चाहिए ना, एक नई शुरुआत, प्रैक्टिस सेट वन, इसको लगा डाला लाइव जंगा लाला। तो बेटा जो सीरीज मैंने स्टार्ट करी पहले उसको तो पढ़ लो। जब मैं बोल रहा हूँ एक क्लास में एक चैप्टर खत्म, तो मतलब सारा सिलेबस खत्म होने वाला है क्वेश्चंस के माध्यम से। तो जब तुम यही नहीं कर रहे तो क्या करोगे तुम न्यूमेरिकल करके? तो एक दिन ऐसा भी आएगा जिसमें वो चैप्टर भी आएगा जिसमें न्यूमेरिकल होते होंगे, तब वो कवर हो जाएगा। अभी बीच में एक उंगली करने की क्या जरूरत है बीस मिनट में? बीस मिनट से एक ही कमेंट कर रहे हो तो भैया बीस मिनट में ये जो आपके कॉम्पिटिटर है वो कितने सारे ज्ञान ले गए, कितनी सारे डिजीज सीख गए, और तुम वो न्यूमेरिकल पढ़ के पढ़े, तुमको ये नहीं पता न्यूमेरिकल होता क्या है। तो आप मतलब आप खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो यार। आप कंटेंट की टेंशन मत लो, मुझे पता है कब क्या देना है। जब दोस्तों फिजिक्स आएगी तो उसमें अभी हम लोग बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, फिर हम लोग चैप्टर वाइज चैप्टर केमिस्ट्री और फिजिक्स के भी करेंगे, तो उसमें आएंगे ना। तो अभी ये तो पढ़ लो, ये डिजीज की क्यों वाट लगा रहे हो तुम खुद की, ठीक है। तो पढ़ लो, कुछ भी नहीं है, ठीक है। सिलेक्शन से दूर आपको कोई नहीं करता, आप खुद करते हो। और आपको देखते हुए वो टीचर भी आपको सिलेक्शन से दूर कर देते हैं, क्योंकि टीचर की गलती नहीं है, आपको रोज मसाला चाहिए। टॉप आज से एक नई सीरीज पांच दिन पढ़ाएंगे, फिर वो सीरीज बंद, क्योंकि आपको फिर मजा नहीं आ रहा ना, रोज आपको नया नया चाहिए। फिर दस दिन पढ़ाएंगे, फिर वो नई स्टार्ट कर देंगे, क्योंकि आपको मजा नहीं आ रहा, व्यूज कम हो रहे हैं। नहीं यार, क्लास नंबर वन लिखा होता है ना, उसमें बच्चे ज़्यादा आते हैं, सत्तावन सौ लाइव चलता है उसमें। मेरे भी चल रहे थे, मैं चाहता हूँ मैं भी एक सेकंड में कर सकता हूँ मैं। तुमको क्या लग रहा है कि व्यूज़ लाना कोई बड़ी बात है क्या? लेकिन मुझे पहले जो एटलीस्ट जो बच्चे देख रहे हैं उनका सिलेक्शन तो हो।
तो यार एक चीज फॉलो करो, आप ही के लिए क्यों ये बेस्ट कंटेंट क्यों लगाया जा रहा है, जिससे आपके दिमाग में घुसे, आप लोग कोई भी चीज भूले नहीं, आपका सिलेक्शन हो। क्योंकि तीन साढ़े तीन साल आप लोगों ने इंतजार कराया, आपके माता पिता ने इंतजार कराया कि यार मेरा बेटा अब तो नौकरी लगेगा, लेकिन बेटा इधर आके बोल रहा है फॉन्ट साइज कम कर दो, फॉन्ट साइज बढ़ा दो। उसको कोई मतलब नहीं है कि इस बैक्टीरिया का नाम क्या है, इस वैक्सीन का नाम क्या है, ये वैक्सीन कौन सी बीमारी के लिए करी जाती है, इस वैक्सीन को डेवलप किसने करा। इस बेटे को कोई मतलब नहीं है, बेटे को बस ये मतलब है न्यूमेरिकल करा दो। क्योंकि हमारे जब लाइब्रेरी में पढ़ने जाते हैं तो एक लड़के ने एक बड़ा एक सीनियर था जिसका खुद का पाँच साल से सिलेक्शन नहीं है, वो बोल रहा था इसमें न्यूमेरिकल होते हैं, तो चलो कमेंट में न्यूमेरिकल ही बोल देते हैं। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड्स। दोस्तों ये एस्केरिस लुम्ब्रिकॉइड्स क्या है? सर पता नहीं, मेरे को भी नहीं पता। चलो पढ़ते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। It is a species of parasitic round worm. दोस्तों अभी भी समझ में नहीं आया, चलो हिंदी में पढ़ लेते हैं। परजीवी राउंड वॉर्म की एक प्रजाति है। दोस्तों मुझे यहां से एक चीज समझ में आ गई, परजीवी आप लोग किसको बोलते हैं? ऐसे जीव जो किसी दूसरे पे डिपेंडेंट रहते हैं, जो किसी दूसरे की बॉडी में रहते हैं, जो किसी दूसरे की बॉडी में से न्यूट्रिशन लेते हैं। जैसे आप लोगों को पता है, है ना, आ, जैसे आप लोगों ने देखा होगा कि कोई जानवर होते हैं, जैसे ये कुत्ते वगैरह होते हैं, इनकी बॉडी पे कीड़े पड़ जाते हैं। तो कीड़े क्यों पड़े? वो उनकी बॉडी में से न्यूट्रिशन ले रहे हैं, उनकी बॉडी में से पोषक तत्व ले रहे हैं। तो सिमिलरली जो एस्केरिक लुम्ब्रिकोइड्स है, ये भी एक पैरासाइट, एक परजीवी का उदाहरण है। अब परजीवी भी दोस्तों अलग अलग है, तो ये बोल रहा है राउंड वॉर्म। दोस्तों राउंड वॉर्म आप लोग किसको बोलते हैं? जिनकी शेप बेसिकली ऐसी होती है, ठीक है, राउंड शेप में होती है, ठीक है। तो कुल मिला के यार एक पैरासाइट है। आप तो बस मुझे ये बताइए ये वाले पैरासाइट आप लोगों को कहां पर मिलेंगे? तो ये वाले पैरासाइट कहां पर रह सकते हैं? जो इंसान होते हैं उनकी इंटेस्टाइन, आंतों में रह सकते हैं। इनको बढ़िया है, जब ये आंतों में रहेंगे बढ़िया वहां से न्यूट्रिशन यानी पोषक तत्व लेंगे। और दोस्तों अगर ये आप लोगों की आंत में आएंगे तो आप लोगों को क्या होगा? इन्फेक्शन होगा, आप लोगों के काफी पेन होगा, आप लोगों के पैर में काफी दर्द होगा। समझ गए बात को? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, हाइपोकॉन्ड्रिया को आप लोग किस नाम से जानते हो? हाइपोकॉन्ड्रिया को आप लोग किस नाम से जानते हो? इस डिजीज में होता क्या है, इस डिजीज का दूसरा नाम क्या है, आप लोगों को बताना है। तो दोस्तों इस डिजीज का दूसरा नाम क्या है? हेल्थ एंजाइटी। अब ये क्या है हेल्थ एंजाइटी, समझ लीजिए। जैसे एंजाइटी होने का मतलब क्या है? बेचैनी से होना, थोड़ा सा टेंशन सी होना। हेल्थ एंजाइटी का मतलब क्या आपको हेल्थ से रिलेटेड कुछ टेंशन होना, कुछ ज्यादा बेचैनी सोचना। तो यार जब आप लोग बहुत ज्यादा ओवर थिंक करते हो, देखो, and it is the intense fear of having a serious condition and worry that minor symptoms indicate something serious. मतलब आपकी बॉडी में कोई माइनर सिम्टम हो रहा है लेकिन आप लोग बहुत ज्यादा सोच रहे हो यार ये नहीं हो जाए वो नहीं हो जाए। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं कि मेरा एक दोस्त है और ये रियल केस है, उत्कर्ष शर्मा नाम है उसका, कॉलेज फ्रेंड है मेरा, तो अभी कुछ समय पहले मिला था। तो उसके क्या बॉडी पे ऐसे कुछ हो रहा था छोटा छोटा, बोला यार ये क्या हो रहा है? बोला हाँ यार मैंने तो ध्यान ही नहीं दिया।
यार ये कैंसर की गांठ तो नहीं हो जाए कहीं पर यार, यार मैं तो अभी शादी भी नहीं हुई यार, क्या होगा, तो है ना। तो चाहे वो मजाक में बोल रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छोटी सी चीज़ को बहुत बड़ा कर लेते हैं, यार पता नहीं ये कोई, यार ये कोई बहुत बड़ी बीमारी नहीं हो। तो इसी चीज़ को आप लोग बोलते हैं हाइपोकॉन्ड्रिया, और इसे आप लोग हेल्थ एंजाइटी के नाम से भी जानते हैं। तो कोई सी बीमारी हो, दवाइयों पे दवाई ले रहे यार मेरी बीमारी बढ़ नहीं जाए, देखो दवाइयों की पूरी की पूरी शीशी लपेटी जा रही है। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे जल्दी से बताए। और दोस्तों सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो। क्वेश्चन में बोला जा रहा है एलिफेंटिस, एलिफेंटिसिस। दोस्तों ये जो डिजीज है जिसे आप लोग हिंदी में हाथी पांव रोग बोलते हैं, तो ये डिजीज है, तो ये भी किसी ना किसी वजह से तो होती है। डिजीज ऐसे तो नहीं आपको अपने आप हो जाए, हो सकता है यार आप लोग बहुत ज़्यादा सर्दी में बैठ गए हो, हो सकता है कोई बैक्टीरिया आपकी बॉडी में आ गया हो, हो सकता है कोई वायरस आपकी बॉडी में आ गया, उसी की वजह से डिजीज हो सकती है। तो यार हाथी पांव ये जो डिजीज होती है किसकी वजह से होती है दोस्तों, इधर समझिए। ये जिन वर्म्स, जिन कीड़ों की वजह से होती है उनको हम लोग बोलते हैं फाइलेरियल वर्म्स। अब ये वर्म क्या होता है और इस डिजीज को हम लोगों ने हाथी पांव नाम क्यों दिया है, क्योंकि इस डिजीज में आप लोग देख रहे हो पैर में इतनी सूजन आ रही है, इतना इन्फ्लेमेशन हो रहा है कि ये जो आप लोगों का पैर है बिल्कुल हाथी के जैसे लग रहा है। दोस्तों जो एलिफेंटिसिस डिजीज है जिसे आप लोग हाथी पांव रोग बोल रहे हो, एक्चुअली इसका एक नाम और है क्या, बिल्कुल इसको हम लोग लिम्फेटिक फाइलेरियासिस के नाम से भी जानते हो। तो ये बेसिकली जिन वर्म्स की वजह से होता है उसको आप लोग क्या बोलते हो, फाइलेरियल वर्म्स बोलते हो। अब बात आती है एक दूसरी इंपॉर्टेंट चीज कि सर ये छोटे-छोटे जो वर्म्स होते हैं आपकी बॉडी में आते कैसे हैं, तो ये मॉस्किटो यानी मच्छर की वजह से आप लोगों के ये वर्म्स आपकी बॉडी में एंटर करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पार्किंसन रोग डैश की कमी से होता है। ये जो डिजीज है वो किसकी कमी से होता है बताइए। तो देखिए दोस्तों हमारी बॉडी में कई ऑर्गन्स है जिनसे बहुत सारी चीज़ें सिक्रेट होती है, निकलती है, जो अलग-अलग कार्य करती है। जैसे जब मैंने आप लोगों को हार्मोन पढ़ाया था, हार्मोन वाला चैप्टर, तो मैंने बताया था कि किस कहीं से कौन सा हार्मोन निकल रहा है, कहीं से कौन सा हार्मोन निकल रहा है, और हर हार्मोन के अलग-अलग कार्य हैं। तो सेम मैं आप लोगों को बात बताऊं, हमारे ब्रेन में भी हार्मोन्स निकलते हैं, कुछ केमिकल्स निकलते हैं, उनमें से एक केमिकल का नाम है डोपामाइन। और आप लोगों को पता है डोपामाइन क्या करता है, आप लोगों को प्लेजर देता है, आप लोगों को खुशी देता है। तो अगर आप लोगों के ब्रेन से निकलने वाला डोपामाइन की मात्रा कम है, इट मीन्स आप लोगों को खुशी नहीं होगी, थोड़ा सा आप लोग डिप्रेशन में रहेंगे, मानसिक अवसाद में रहेंगे, और इसी डिजीज को आप लोग बोलते हैं पार्किंसन डिजीज। तो ये किसकी कमी से होता है, ये होता है डोपामाइन जो आप लोगों का केमिकल है, इसके कम निकलने की वजह से होता है। दोस्तों क्लियर है क्या? अरे बताइए। अब मैं आप लोगों को एक चीज बताऊं दोस्तों, बहुत शानदार चीज बता दूं क्या।
मैं बेसिकली इस पे एक अलग सी वीडियो करने वाला था, लेकिन ये इधर आ गया तो मैं इधर ही समझा देता हूँ, है ना। एक जनरल चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ दोस्तों। जैसे आप लोग पढ़ने बैठते हो तो कई बार जैसे मान लो आप लोग फ़ोन चलाते हो तो आपको मज़ा आता है, बोले यार थोड़ा सा और चला ले, या मान लीजिए आप लोग कोई टीवी देख रहे हैं, बोले यार थोड़ा नहीं यार ये वाला सीरियल थोड़ा सा और देख ले, या मान लीजिए आप लोग क्रिकेट खेलने में आपका मन है तो आप लोग सोचेंगे नहीं यार थोड़ा सा और खेलूंगा, एक दो घंटे और खेलूंगा, उसके बाद में मैं करूँगा। या कुछ भी मान लो आपके दोस्त से गप गपशप करने का मन है कि यार नहीं दोस्त आए मैं पहले इनसे गपशप करूँगा फिर पढ़ाई करूँगा। क्या ऐप के साथ में ऐसा होता है? चाहे कोई भी एक्टिविटी हो जिसको आप लोग ज़्यादा प्रेफरेंस दे रहे हो कि नहीं यार मैं पहले थोड़ा टहल के आऊँगा, थोड़ा घूम के आऊँगा यार, या नहीं यार पहले मैं जिम जाऊँगा, नहीं यार पहले मैं ये करूँगा, नहीं यार पहले उसके बाद में पढ़ाई करूँगा। क्या कोई आपके साथ में ऐसी चीज़ें होती है जिसको आप लोग करना पसंद करते हैं, चाहे वो मोबाइल मोबाइल चलाना हो, चाहे वो आप लोगों की कोई भी एक्स वाई जेड कोई सी भी एक्टिविटी हो, घूमना फिरना हो, है ना, क्या ऐसा होता है क्या? तो दोस्तों आप लोगों को उन एक्टिविटीज़ को करने में मज़ा क्यों आता है? क्योंकि उन एक्टिविटीज़ से आप लोगों की बॉडी में डोपामाइन निकल रहा है, और अगर डोपामाइन निकल रहा है तो आप लोगों को प्लेजर होगी, खुशी होगी, और भाई इंसान क्या चाहता है, खुशी तो चाहता है, तो वो काम करने में आपको मजा आ रहा है, ठीक है, तो आप लोग वो उन एक्टिविटीज़ को कर रहे हो। तो फिर सर क्या करें इस चीज़ में, मेरी गलती नहीं है सर, उन एक्टिविटीज़ में मेरा डोपामाइन ज़्यादा सीक्रेट हो रहा है तो मैं तो वही करना पसंद करूंगा क्योंकि उससे मेरे को प्लेजर मिल रहा है, खुशी मिल रहा है। दोस्तों आप लोग क्या करिए, इस चीज़ को ऐसे समझिए जैसे कुछ एक्टिविटीज़ है जो लो डोपामाइन एक्टिविटीज़ है, मतलब उन एक्टिविटीज़ को करने में जो डोपामाइन की मात्रा है वो कम निकल रही है। कुछ एक्टिविटीज़ ऐसी है जिनको करने में डोपामाइन की मात्रा ज़्यादा निकल रही है, जिसकी वजह से आप लोगों को प्लेजर, खुशी ज़्यादा मिल रही है। अब दोस्तों ये जो लो डोपामाइन एक्टिविटी होती है वो सबके लिए अलग अलग हो सकती है, और हाई डोपामाइन एक्टिविटी है सबके लिए अलग अलग हो सकती है। हो सकता है मेरे को फ़ोन चलाने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता हो, लेकिन आपको फ़ोन चलाने में बिल्कुल भी इंटरेस्ट ना हो, आपको मज़ा नहीं आता हो। हो सकता है कि मेरे को बास्केटबॉल खेलने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है यार, बहुत ज़्यादा मैं दिन में चार पाँच घंटे भी खिलवा लूँ, सब चीज़ छोड़ के मैं वो खेल लूँ, बट आपको हो सकता है इंटरेस्ट नहीं हो। हो सकता है आपको क्रिकेट में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट हो, मेरे को क्रिकेट में नहीं हो। तो इस सभी व्यक्ति के लिए जो डोपामाइन एक्टिविटीज़ होती है वो अलग अलग होती है। दोस्तों आपको अपनी हाई डोपामाइन एक्टिविटी को पहचानना है। जैसे आप लोगों को पता है यार कि है ना मैं मोबाइल वगैरह चलाता हूँ ना मैं, तो उसमें मेरे को ज़्यादा मजा आता है। एक आप लोग अपनी लो डोपामाइन एक्टिविटी को पहचान लीजिए। इतना तो आप लोग कर सकते हो कि यार किस में ज़्यादा मजा आ रहा है किस में नहीं। अब नेक्स्ट चीज आप लोगों को क्या करना है, पहले आप लोगों को लो डोपामाइन वाली एक्टिविटी करना है, क्योंकि अगर आप लोग पहले हाई डोपामाइन वाली एक्टिविटी करेंगे तो दोस्तों प्लेजर आप लोगों को उसमें मिलता रहेगा। जब इसके बाद में आप लोग लो डोपामाइन एक्टिविटी करेंगे तो उसमें इतना मजा नहीं आएगा, तो आप लोग सोचेंगे नहीं यार अब छोड़ यार, मजा जो आना था वो आ गया, आज का जीवन का सुख मिल गया। तो हमेशा पहले आप लोग लो डोपामाइन एक्टिविटी करें और हाई डोपामाइन एक्टिविटी वाले को एज अ रिवार्ड आप लोग लें। जैसे मैं आप लोग को बताता हूं, आप लोग को मान लीजिए घूमने फिरने का शौक है, कोई इसमें बुरा नहीं यार, सब चीज करनी चाहिए, लेकिन आप लोग पहले अपनी पढ़ाई करिए।
फिर आप लोग देखिए यार, अगर आज मैं पहले ये चैप्टर पूरा कर लूंगा, ये कर लूंगा, तब मैं घूमने जाऊंगा, तो आप जो हाई डोपामाइन वाली एक्टिविटीज है उसको रिवार्ड ले। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आप लोगों को बोलूँ जो साइकोलॉजी है, जो हमारी न्यूरोलॉजी, मतलब न्यूरोलॉजी तो मैं नहीं बोल रहा, न्यूरोलॉजी तो वो डॉक्टर हो जाएंगे जो ब्रेन की स्टडी करते हैं, ब्रेन में कोई दिक्कत हो गई वो कर रहे हैं। दोस्तों मैं बोल रहा हूँ साइकोलॉजी बहुत शानदार सब्जेक्ट है, मतलब इतनी चीज़ें आप लोगों को सीखने को मिलेगी। तो उन्हीं में से मैंने एक चिन्नी सी चीज़ आप लोगों को बताने की कोशिश करी है, थोड़ा सा मैंने टाइम लिया है, but that's very important for you, है ना। हर एक स्टूडेंट लाइफ के लिए बहुत जरूरी है, और एक स्टूडेंट नहीं भी हो तो सबके लिए जरूरी है, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखना, बहुत प्रभाव आप लोगों को मिलेगा। दोस्तों गौचर डिजीज जो होती है वो किसकी वजह से होती है, ये आप लोगों को बतानी है, बताइए। देखो दोस्तों गौचर डिजीज आप लोगों की क्या होती है, देखो आप लोग जो भोजन करते हो उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होता है, प्रोटीन भी होता है, फैट भी होता है। अब मान लो जो फैट आप लोग खा रहे हो उसका प्रॉपर मेटाबॉलिज्म नहीं हो रहा, उसका प्रॉपर डाइजेशन वगैरह नहीं हो रहा, तो आप मुझे बताइए कि क्या वो फैट आपके बॉडी में एक्यूमुलेट यानी जमा होना स्टार्ट हो जाएगा क्या? दोस्तों इसी डिजीज को आप लोग बोलते हैं गौचर डिजीज, ठीक है। तो गौचर डिजीज में आप लोगों के क्या है, जो आप लोग फैट ले रहे हो ना, तो उसका प्रॉपर मेटाबॉलिज्म नहीं हो रहा, तो वो आपकी बॉडी में बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगा, जमा होना स्टार्ट हो जाएगा, स्पेशली आप लोगों के स्प्लीन और लीवर में, जिसकी वजह से, क्योंकि जिसकी वजह से आप लोगों के लीवर थोड़ा फैटी हो जाएगा, मोटा हो जाएगा। तो ये जो डिजीज होती है इसे ही हम लोग गौचर डिजीज बोलते हैं। करेक्ट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा, असामान्य वसा पाचन। जो फैट मेटाबॉलिज्म आपका नॉर्मल नहीं हो रहा, एबनॉर्मल हो रहा है। अगर नॉर्मल होता तो यार सब कुछ ढंग से पचता। चलिए इसका आंसर बताइए, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, ठीक है। निम्नलिखित रोगों को कारक जीव से मिलाइए और सही विकल्प का चयन करिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक तरफ आप लोगों को कुछ दिया हुआ है, डिजीज के नाम दिए हुए हैं, और एक तरफ आप लोगों को वो कारक दिए हुए हैं जिनकी वजह से ये डिजीज होती है, तो आप लोगों को मैच करना है, सिंपल सी बात है। बताइए, बताओ। देखो समझिए मेरी बात को, समझिए समझिए समझिए। देखो दोस्तों मेरे को यार कुछ भी समझ में नहीं आ रहा सर, क्या करूं, लेकिन मुझे सर एक चीज समझ में आ रही है। आज हम लोगों ने क्लास में पढ़ी थी क्या, कि ये जो टाइफॉइड बीमारी होती है सर वो एक बैक्टीरिया की वजह से होती है, एक जीवाणु की वजह से होती है, और इस बैक्टीरिया का नाम क्या है, साल्मोनेला टाइफी। तो यार कहीं ना कहीं मैं इस ए को थ्री से कनेक्ट कर दूं क्या, मुझे इससे ज्यादा कुछ भी नहीं आता, मैंने बस ये कनेक्ट कर दिया, मुझे नहीं आता इससे ज्यादा कुछ भी, कोई बात नहीं है, ठीक है। ए को थ्री से कनेक्ट करने वाला कौन है सर, ए को थ्री से कनेक्ट करने वाला केवल एक ही ऑप्शन है, तो correct answer option number A हो जाएगा ना यार, सोचना ही नहीं है। चलो मान लो अगर ए को थ्री से कनेक्ट करने वाले एक दो ऑप्शन और होते फिर क्या करते, फिर मैं वो नेक्स्ट उस पर चलता जो मैं, जिसमें मैं श्योर हूं। तो आप लोगों को मैंने कल शाम को चार बजे पढ़ाया था क्या, कि जो प्लाज्मोडियम है इसी जीव की वजह से आप लोगों को मलेरिया होता है, जब ये प्लाज्मोडियम आपकी बॉडी में आ जाता है। और ये प्लाज्मोडियम आपकी बॉडी में किसकी वजह से आता है? मॉस्किटो की वजह से आता है ना। फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो होती है, मादा एनाफिलीज मच्छर होती है जिसकी वजह से आता है। तो मलेरिया दोस्तों किसकी वजह से होता है? प्लाज्मोडियम की वजह से होता है। तो डी को मैं टू से मिलाऊंगा, तो डी को मैं टू से मिलाऊंगा। अभी भी दोस्तों केवल और केवल आप लोगों का यही आ रहा है ऑप्शन नंबर ए, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बाकी बी आप लोग का निमोनिया जो है वो एक बैक्टीरिया यानी जीवाणु की वजह से रोग होता है। दोस्तों फाइलेरियासिस जो अभी मैंने बताया ना, हाथी पांव रोग जिन वॉर्म्स की वजह से होता है उसको बोलते हैं फाइलेरियल वॉर्म। और इनका नाम क्या है? जैसे वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी जो है ना, वुशेरिया है ना, ये वुशेरिया होगा, वुशेरिया बैनक्रॉफ्टी एक वॉर्म का नाम है जिसकी वजह से फाइलेरियासिस यानी क्या कौन, आई एम रियली सॉरी, ये आप लोगों का फाइलेरियासिस रोग होता है, ठीक है। तो मैं देखो आप लोगों को पहले तो ये बताऊं, जो निमोनिया है वो जिन बैक्टीरिया की वजह से होता है उनकी भी दोस्तों अलग अलग क्या होती है, वेराइटीज होती है। जैसे, जैसे मैं बात करूं, निमोनिया के जो बैक्टीरिया के नाम है स्ट्रेप्टोकाइकस न्यूमोनिया, स्टेफाइलोकोकस ऑरियस ग्रुप है स्ट्रेप्टोकोकस। तो आप लोगों का देखो हीमोफिलियस ये वाला दिया हुआ था आप लोगों को ऑप्शन में, ठीक है, आप लोगों को ऑप्शन में ये वाला दिया हुआ था। तो आप लोगों को दोस्तों अगर ये दोनों चीजों के बारे में नहीं भी पता था तब भी आप लोग इसको और इसको इजीली सॉल्व कर सकते थे। तो आप लोगों को इसलिए बोला जाता है you should know something about everything and you should know everything about something. इसका मतलब क्या है, आपको सभी के बारे में कुछ ना कुछ ज्ञान होना चाहिए। अगर मान लो आपको यहाँ पर कुछ भी ज्ञान नहीं होता, लेकिन एक छोटा सा मलेरिया का भी ज्ञान होता ना कि मलेरिया किस वजह से होता है या टाइफाइड किस वजह से होता है, तो आप लोग पूरा क्वेश्चन को सॉल्व कर, कर देते हैं। तो इसलिए स्टूडेंट को बोला जाता है you should know something about everything and everything about something, कि तुमको कुछ चीजें ऐसी है जिनके बारे में सब कुछ पता होना चाहिए, कुछ टॉपिक आपके बहुत स्ट्रांग होने चाहिए कि no one can beat you. और आप लोगों को अगर सारी चीजें समझ में नहीं आ रही फिर भी उनका बेसिक तो आप लोगों को पता ही होना चाहिए। You should know everything about something, some sorry you should know something about everything. सबके बारे में कुछ ना कुछ ज्ञान तो होना ही चाहिए। क्या पता दोस्तों एग्जाम में बहुत सिंपल सी चीज पूछ ले उससे, आप ज्यादा डेप्थ में नहीं भी पढ़ रहे हो तो अगर आपने उसका बेसिक पढ़ रखा है तब भी आप लोग उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वाइडल टेस्ट किस चीज को डायग्नोस करने के लिए होता है? तो एक डिजीज होती है टाइफॉइड जो बैक्टीरिया की वजह से होती है, आप लोग जानते हो। इसी बैक्टीरिया, इसी बैक्टीरिया को डायग्नोस करने के लिए कि बैक्टीरिया आपकी बॉडी में है या नहीं है, मतलब बेसिकली आपको टाइफाइड हुआ है या नहीं हुआ, इसके लिए जो टेस्ट होता है that is the Widal test. चलिए बताइए कौन सा सही सुमेलित है? यार एक लड़का परेशान हो रहा है, विक्की जी हर हर महादेव, विक्की जी हर हर महादेव बेटा प्लीज आप पढ़ लीजिए। तो महादेव भगवान भी चाहते हैं आपका सिलेक्शन हो, तो साथ में आप पढ़ाई भी करिए। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? चार आप लोगों को ऑप्शन दिए हुए हैं, option number A, option number B, option number C, option number D. तो कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सर मेरा हो रहा दिमाग खराब, ये पता नहीं क्या क्या है, मैंने तो पहली बार सुना है। आ जाइए बताते हैं। यार डेंगू के बारे में आज हमने कुछ बात करी है क्या?
हम्म, सर नहीं करी, चलो थोड़ा सा बात करते हैं। यार ये जो डेंगू डिजीज होती है किसकी वजह से होती है? सर ये वायरस की वजह से होती है। इस डिजीज में क्या होता है आप लोगों के डेंगू बीमारी में? सर फीवर आ जाता है, बुखार आ जाता है और सर हड्डियों में खतरनाक दर्द होता है बहुत ज्यादा, इसलिए इसको हड्डी तोड़ बीमारी भी बोलते हैं। आपकी हड्डी को तोड़ देता है, इतना है ना, इतना इसमें इतना दर्द होता है इस बीमारी में, ठीक है। दोस्तों ये जो डेंगू बुखार का जो वायरस है ये आपकी बॉडी में आता कैसे है? सर एक मॉस्किटो, एक मच्छर की वजह से आता है। समझ में आ गया क्या दोस्तों? मच्छर क्या एक एनिमल है क्या, जंतु है क्या? बिल्कुल सर एक एनिमल है। और जितने भी एनिमल्स होते हैं उनको उनकी विशेषताओं के आधार पर आप लोग अलग अलग फाइलम यानी अलग अलग संघ में रखते हैं। तो ऐसे एनिमल जिनके पैर जुड़े हुए होते हैं उसको हम लोग ऑर्थोपोडा संघ में रखते हैं। दोस्तों मच्छर को उल्टा करके देख लेना, इसका ये पैर, ये पैर, ये पैर, ये पैर, ये पैर जुड़ा हुआ है क्या, तो इसका मतलब इसको ऑर्थोपोडा संघ में रखेंगे। क्लियर है क्या? अरे क्लियर है क्या? तो ऐसी आप लोगों के वायरस जो किसी ऑर्थोपोडा संघ के जंतु की वजह से फैल रहे हैं, ऐसे वायरस को बोलते हैं ऑर्बो वायरस। तो डेंगू फीवर वाला जो वायरस है वो एक ऑर्बो वायरस है क्या? बिल्कुल, क्योंकि ये जो वायरस है वो मच्छर की वजह से फैल रहा है और ये मच्छर एक ऑर्थोपोडा संघ का उदाहरण है। तो सर ये तो एक सही सुमेलित है, क्या बात है सर, क्या ज्ञान दिया है, मजा आ गया। ठीक है दोस्तों, प्लेग जो डिजीज है ये भी एक किसकी वजह से होता है? ये एक जीव की वजह से होता है जिसको बोलता है यर्सिनिया पेस्टिस। ये भी बिल्कुल करेक्टली आप लोग का मैच है। दोस्तों स्लीपिंग सिकनेस की बात करी जाए है ना, जिसे आप लोग नींद की बीमारी भी बोलते हो, तो ये आप लोगों के किसकी वजह से होती है? एक प्रोटोजोआ की वजह से होती है। अब आप लोग बोलेंगे सर ये प्रोटोजोआ क्या है? कुछ भी नहीं है दोस्तों, प्रोटोजोआ एक जीव है, जैसे बैक्टीरिया एक जीव है, प्रोटोजोआ भी जीव है। इस प्रोटोजोआ की विशेषता क्या होती है? ये पैरासिटिक नेचर के होते हैं, परजीवी प्रकृति के होते हैं, किसी दूसरे की बॉडी में रहते हैं, उस दूसरे की बॉडी से खाना तो लेते हैं, उसको बीमार और करते हैं। ठीक है, तो स्लीपिंग सिकनेस जो डिजीज जिस प्रोटोजोआ की वजह से होती है उसका नाम है ट्रिपेनोसोमा। ये भी सही तरीके से मैच है। दोस्तों बात करें सिफिल्स, ये जो बीमारी है वो एक बैक्टीरिया जीवाणु की वजह से होती है और ये बैक्टीरिया एक बॉडी से दूसरी बॉडी में कैसे एंटर करता है? सेक्सुअल कांटेक्ट है ना, सेक्सुअली कांटेक्ट के माध्यम से एक बॉडी से दूसरी बॉडी में आता है। तो इसका मतलब क्या है, जो सिफिल्स जो डिजीज है वो एक एसटीडी है। एसटीडी का मतलब क्या है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। और ये जिस बैक्टीरिया की वजह से होता है उसका नाम क्या है? ट्रिपोनिमा पैलिडम। जबकि इसने पता नहीं क्या दे रखा है, ट्राइकस ट्रेकुरा, पता नहीं क्या है। तो सर ये करेक्टली मैच नहीं है सर, इसको हटाओ, इसको हटाओ, और हमको जो गलत करेक्टली मैच नहीं था उसी को सिलेक्ट करना था, तो C will be our correct answer. चलिए इसका आंसर आप लोग बताएंगे।
अरे बताइए, मल्टी ड्रग थेरेपी एमडीटी किसमें दी जाती है? तो देखिए दोस्तों अलग अलग रोग होते हैं, उनमें से एक रोग का नाम है लेप्रोसी। अरे ये लेप्रोसी कौन सा रोग आ गया अभी समझो दोस्तों, जो आप लोगों की लेप्रोसी डिजीज है ना, इसे ही हम लोग हैंसेन डिजीज के नाम से जानते हैं। और ये जो डिजीज होती है वो एक बैक्टीरिया, एक जीवाणु की वजह से होती है। दोस्तों जब ये डिजीज हो जाती है तो इसका इलाज करने के लिए आप लोग किसका इस्तेमाल करते हो? एमडीटी। एमडीटी बोले तो multi drug therapy. Multi drug therapy का मतलब बहुत अलग अलग प्रकार के आप लोग ड्रग मेडिसिन आप लोग ले रहे हो। क्योंकि चक्कर बताऊं क्या यार, ये जो डिजीज है ना हैंसेन डिजीज, ये आपकी बॉडी के एक पार्ट को प्रभावित नहीं कर रहा, देखो नर्व्स को भी कर रहा है, स्किन को भी कर रहा है, आईज को भी कर रहा है, नोज को भी कर रहा है। तो यार मल्टी ड्रग थेरेपी इसमें इस्तेमाल होता है। चलिए बताइए, स्किक टेस्ट किसके साथ में जुड़ा है? कौन सी बीमारी को डायग्नोस करने के लिए स्किक टेस्ट का इस्तेमाल होता है? सर मैंने तो आजकल आज तक केवल वही सुना था वाइडल टेस्ट, आपने दो और सिखा दिए, thank you so much. Exam में कर देंगे हम। देखो दोस्तों एक डिजीज होता है, एक्चुअली में तीन डिजीज होती है, मैं आप लोगों को बता दूं, डी पी टी। एक तो हो जाएगा दोस्तों डिप्थीरिया, एक हो जाएगा पर्टुसिस और एक हो जाएगा टीटनेस। ये तीनों ही डिजीज बैक्टीरिया की वजह से होती है। इन तीनों ही डिजीज के लिए एक वैक्सीन है जिसका नाम है डीपीटी वैक्सीन। ठीक है दोस्तों, यहां पर जो डिप्थीरिया जो बीमारी होती है, जिस बैक्टीरिया की वजह से होती है, जिस जीवाणु की वजह से होता है, उसका नाम है कॉन बैक्टीरिया डिप्थीरिया। तो आपकी बॉडी में ये बैक्टीरिया प्रेजेंट है या नहीं है, तो इस चीज को चेक करने के लिए टेस्ट होता है स्किक टेस्ट। तो अगर आप लोगों से पूछे स्किक टेस्ट कौन सी बीमारी के पता करने के लिए होता है, तो आप लोग इजीली बोल देंगे डिप्थीरिया। ठीक है, अगर पूछे उस ये कौन से बैक्टीरिया की वजह से होता है, इस बैक्टीरिया की वजह से होता है, इस बैक्टीरिया को ही बेसिकली चेक किया जाता है इसमें। ठीक है, चलिए वीडीआरएल टेस्ट जो होता है वो काई के लिए होता है, जल्दी से मुझे बता दो वीडीआरएल टेस्ट सर बता दो जल्दी से। वीडीआरएल पता नहीं क्या था सर, पता नहीं क्या है यार। देखो दोस्तों वीडीआरएल की फुल फॉर्म होती है venereal disease research laboratory test, और बेसिकली ये आप लोगों की बॉडी में एक विशेष प्रकार के प्रोटीन को चेक करने के लिए होता है। अब ये प्रोटीन बनते कब है? जब किसी व्यक्ति को सिफिल्स हो जाता है। सिफिल्स मैंने भी आपको बताया ना, ये एक एसटीडी है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में सेक्स के माध्यम से जा सकती है। तो किसी व्यक्ति को सिफिल्स है या नहीं है ये पता आप लोग इस वाले टेस्ट से कर सकते हो, वीडीआरएल टेस्ट से। समझ में आ गया आ, दोस्तों? बताएं। तो मैं कुछ आप लोगों को होमवर्क दे रहा हूं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। होमवर्क नंबर वन, इसका मैंने सॉल्यूशन, बहुत शानदार क्वेश्चन है दोस्तों ये। ये है आप लोगों का होमवर्क नंबर टू।
ये है आप लोगों का होमवर्क नंबर थ्री। टेंशन मतलब मैंने पीछे सॉल्यूशन लगाया, ऐसे नहीं है मैं कुछ भी है ना, लेकिन आप एक बार ट्राई करना, फिर बाद में सॉल्यूशन देखना पीडीएफ में ना। पीडीएफ में आप लोगों को science Magnet ऐप की यूट्यूब क्लासेज में आपको मिल जाएगी, इसमें जाओगे यहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगी। और दोस्तों शानदार science का कंप्लीट थ्योरी को जुड़ो यार, अपने जो कॉन्सेप्ट है उसको इतना क्रिस्टल क्लियर कर दो कि तुम्हारे 25 में से एक नंबर भी नहीं कटे। शानदार स्मार्ट बोर्ड पर क्लासेज हो रही है, बहुत शानदार आसान भाषा में आप लोगों को समझाया जा रहा है कि भैया वेग क्या होता है उसको भी ऐसे समझाया जा रहा है, तो आप लोग समझ सकते हो इस कंटेंट बनाने के लिए कितनी शिद्दत कितनी मेहनत आप लोग के लिए लग रही होगी, वरना वेग में क्या है ऐसे बताया जाता है विस्थापन बट्टे समय। तो अगर ये भी ऐसा बताया जा रहा है तो इट मींस आप लोग समझ सकते हो कि कितनी चीजें आप लोगों के लिए सिंपल करी जा रही है। देखो ये नॉन यूनिफॉर्म मोशन बताने के लिए भी अगर ये चीजें करी जा रही है कि यार पहला ये पहले 20 सेकंड में 100 मीटर चल रहा है, अगले 20 में 80 चल रहा है, फिर अगले 20 में 120, कभी अगले 20 में 70, कभी कितना चल रहा है कभी कितना, तो that is the non uniform motion. तो ये बताने के लिए अगर इसका इस्तेमाल किया जा रहा है तो आप लोग समझ सकते हो पूरी कोशिश है आपकी हर एक चीज दिमाग में घुस जाए, कभी गलती ना करो। तो इस कोर्सेज में जाके ये कोर्स है इसको बाय नाउ करिए और अपना सिलेक्शन पक्का करिए। आज शाम को चार बजे मैं आप लोगों को कराऊंगा लेंस फॉर्मूला, लेंस सूत्र। Thank you so much, take care and don't forget to like the video and share the video. और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आप लोगों को यहां पर हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों सेशन कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताइए और कंटेंट की जिम्मेदारी इधर छोड़ दीजिए, आप लोग सिर्फ पढ़ाई करिए, रिवीजन करिए। Bye bye, take care.